नमस्कार दोस्तों नमस्कार साथियों सभी परिक्षार्थियों का एक बार हारदी कभी नंदन और स्वागत था आपके अपने यूट्यूब चानल पर एक बार फिर से स्वागत था आपका चलिए हम माडल टेस्ट फरसन पत्र दो उठाते हैं हमारी भूख से लिया हुआ हमाडल टेस्ट परसन पत्र है कहने को तो इसमें पंतालिस परसन उत्तर है लेकिन ऐसी बात नहीं है जहां भी चारों उप्सन में से जो एक्स्प्लेइन करने की बात आएगी बिल्कुल किया जाएगा तो पूरा परसन पत्र ध्यान से देखिए आपके लिए बहुती इलाव दाएक्सिद हो गाए और अस्टेट वाले परिक्षार्थियों के लिए खुश ख़बरी भी आ चुकी है कि आपके फॉर्म निकल चुके है और पेपर की तारिक भी घोशित कर दी गई है तो इसलिए अब हमारा समय आ गया तो चलिए अगले पें दूसरे पर संप्रसन किस ने किस थी बहुत ही इंपोर्टन परसन है बहुत ही वेरी वेरी इंपोर्टन या यूं आ जाता है कि इंदी साहिते सम्मेलन की स्थापना कब हुई थी या कहां हुई थी ये भी आ जाता है इसका तो आपको मैंने जैसे की शुरू में कहा था वह अपना वादा निभारी हूं कि एक परसन नहीं है एक के साथ साथ कई परसन मिलेंगे यहां पे इसमें तीन परसन हमारे कवर हो जाते हैं कब हुई थी किसने की थी किसके शहयोग से हुई थी अब कब हुई थी की बात करें तो 1910 में हुई थी कहां हुई थी परियाग में हुई थी शहयोग प्रसोतमदास चंडन का रहा था क्योंकि अद्धिक्स्ता भी उन्होंने की थी लेकिन इसके सथापक्स जो थे कि इन में से कौन सी बिहार की कौन सी बोली बिहार की नहीं है बिहारी हिंदी के अंतर गत्र सिध्य सिद्धा प्रशनगर है करें तो यह आएगा और नहीं तो हम बिहार की भी कह सकते हैं इसमें यानि पुछी तो वह गई है बोजपुरी मैथीली और मगी अगर इन तीनों की बात करें तो यह हमारी तिन नों किसकी इप यहारी हिंदी की एक नहीं तो इसमें उत्तर जो आपका क्या रहेगा उत्तर रहेगा सी 36 गड़ी तीसरे का सी उसके बाद उत्तर की बात कर लेते हम रचनाकाल की दृष्टी से आरोई करम में व्यवस्थित कीजिए वही बात आगी दोस्तों देखें इसमें चार परशन है आरोई करम में यानि कि पहले रचनाकाल हमारा वह सबसे नया है 1931 में लिखय की फिर अगर इन सभी को देखें तो पृत्तों सबसकी पूराना है तो हम क्या बात करें कौन सा रहा होगा इसमें तीसरा मारा सपस्वान यह लेकिन सब से पहले हैं संदेश राशक फिर्थी राश्चों प्रफ्षीराजराश्व और संदेश Rाशक दोनों जो है वह आदी कालिन है रास्थ और सूर्षागर बड़ति कालिन और साके तादूनिक कालिन है तो यह हमारा कौन सा उप्षों रहेगा इसका संदेश राशक की स्थापना जो है अब्दुल रहीम ने की थी बहुत बार पुछा जाता है यह भी किसने की थी संदेश राशक की थोड़ा ध्यान रख लेना आप तो इसका ऑप्शन हमारा रहेगा सी ठीक है उसके बाद आगे बढ़ते हैं चलिए पांचवे परशन पर भा करें परांपरसाद निशनी और अब बात अजैती है राम परसाद नियरंजनी कि पांच-वाँ परसंद रहें जो न भासा योग्वसिषम कि थी पी ऑप्शन जो है आपका आए गया उसके बाद पृक्षा गूरू अपन्यास के लेखा बहुत इंपोर्टन सारी interaction दोस्तों यह बहुत इक सांट-षांट के पर समें पृक्स अंपर दिये गए हैं इसमें पृक्षा गूरू ऑपन्यास के लेखा का नाम बताईये पृक्षा और आम फुलेरी ना भी ओप्षन रहेगा इनका लाला शिरीन वास्ता तो चलिए जी आगे बढ़ते हैं हम सात्वे पर्षन पर सात्वा पर्षन क्या कहता है हमारा इन में से कौन सी कहानी हिंदी की पहली कहानी मानी गई है हिंदी की कहानियों का अगर जिकर करें हमें तो हिं गौशानी वाला पर संग पढ़ा हो तो आपको याद होगा कि हमने चीन अअ पढ़tles थी अधिकतर लोग जो है इंदुमती को पहली कहानी इंदुमती जो थी वह उन्यसों में सरस्वति पत्रिका में प्रकाशित हुई थी अगर आपको ध्यान है तो इंदुमति का तो इस परकार इंदुमति को पहली कानि माननी जाती है लेकिन ना पहली कानियों कि 11 वरसका समय 1903 में प्रकाशित हुई थी जो राम चंदर शुकल की थी और दुलाई वाली जो नबंग म जिनका मूर नाम है राजिंदरबाला गोशन की थी तो अगर इन सारी कहानियों को अगर हम करें तो सबसे पहले उन्नी सो में इंदुमती प्रकासित हुई थी और यह सरस्वती पत्रिका में प्रकासित हुई थी इंदुमती तो चलिए जी आगे बढ़ते हैं कि सोरिलाल गोश कि आविकासित में से किस अबद्स में हूआ है यानि की पूर्वी हंदी की सबद्स से निकली है अगर हम बात करें पूर्वी हंदी की से निकली है आठवा Vice wave मांधी निकली है तो यह ध्यान लखने कि इसका बी ओप्शन रहेगा यह भासा का चैप्टर मैंने पिछले कर लिया था थोड़ा अच्छे से तो अब इस पो हम जादा टाइम नहीं लगाएंगे क्योंकि यह सारी बाते हमने पिछले बहुत अच्छे डिटेल से कर ली थी चलिए आगे बढ़ते हैं नुवा परसन क्या करता है नीमन सूचियों को से मुलित कीजिए लीजिए अगे चार परसन आपके एक अठी आगे कि किसने कौन साथ सिध्धान्त दिया रश सिध्धान्त भरत्मुनी की बात करें तो का सिध्धान्त दिया इनको तीन से मिला देंगे उसके बाद आनंद वर्धन की यदि हम बात करें तो इन्होंने धवनी सिध्धान्त दिया और यदि हम कुंतक की बात करें तो कुंतक ने क्या दिया है वक्रोक्ति सिध्धान्त यारिति सिध्धान्त अब देख लीजिए कूट देख लेते हैं हम कौन कौन से हैं कूट है इसके हमारे नौमे के नौमा पर्षन हमारा पहले का कौन सा था हमारा नौमा पर्षन की यह दी हम बात करें तो पहले का दूसरा था बिलकुल फिर था तीसरा पांच वा और पहला तो हमारा इसका नौमे का उतर रहेगा पहले का कौन सा था हमारा देख लेतने हैं एक बार इसको पहले का एका दो दो का ए ये उल्टा है इसको इसी तरह देखेंगे हम जैसे यहां दे रखा है एक बार देख लिजिए दो बर्तमुनी ने कौन सा सिद्धान दिया था बर्तमुनी ने दिया था एक का दो ठीक है उसक उन तक का वक्रोकती यह यहाँ पर आ जाएगा ठीक है उसके बाद देखिए अब हमारा बनता है एका तो बनता है दो और बी का बनता है तीन और शी का बनता है एक और डी का बनता है पाँच चलिए देखते हैं इक मेर्स हाँ यह के अगलिवाम है यह थीन a a का दो एक में बन रहे है एक दो ज्यादा संश्ही तर्षक जरूरत हैं नहरे है एक का दो का डिक टीनली का पांच और डीका एक तो हुमारा इसका उत्तर क्या रहेगं सी उत्तर ही तृप करें आप इस परकार याद कर सकते एक इसको याद करने की भई याम कैसे याद करेंगे बर्तमुनी ने रश्क सिध्धान्त दिया था उसके वाद जो है आनंद वर्धन जब हम किसी धवनी को सुनते हैं तो बड़ा आनंद कैसे जोड़ ले इसकी सिधानी का सिधानिस प्रट में इसके जोड़ जाएक बढ़ते हैं तो हमारी बात चोहने जल्दी याद हो जाती है और इस परकार आपके संपर्दाय याद हो जाएंगे चलिए जी अगला परसंदस्वां परसंदेख लेते हैं स्थापना और तर्क वाला परसंद है विकल्पों में से सही का चैन कीजिए अब यहां पर यह दिबात करें हम आचारी राम संदर सुकल का इतिहास संद्रों में लिखे जाने के काण वर्तवान संदरों में दरापरुतित होता फिर भी व्यूपलव दित्यास गरंतों से दिविती है तो आप दूसरी बात सोचे भी नहीं पहले तो यह मान लो कि यह बिल्कुल ठीक है पहला इसका एक तो ठीक है तर्क क्या कहता है नए सोदों से प्राप्त निश्कर्सों का उन में समावेश नहीं हो सका तथापी साहिते के इतियास दर्शन की आधार भूमी उसमें अवस्य तयार कर दी बिल्कुल सही बात है नए निश्कर्स तो नहीं है क्योंकि 1929 में लिखा गा था उसके बाद तो बहुत अगे बढ़ते हैं अब आगला देख लिए 11 हमारा क्या कहता है राजा भोज का सपना नामक कृति के लेख कोन है इस बारे में हमने पहले भी बात की थी राजा भोज का सपना किसका है लेकिन फिर एक बार बात कर लेते हैं इंशाल्ला खां भारतिन्दु अरिश्टंदर श शिव परसाद शितारे हिंदोनों समकालिन है तो यहां पर यह दिबात करे राजा बोज का सपना किसने लिखा था हिंदी खड़ी बोली के विस्तार में इसका विएक महतर पॉन स्थान था इनका भी शिव परसाद शितारे हिंद का नाम आता है तो इसका option C रहेगा हिंदी स भूमे का जारी परशाद दिवेश्दी ने लिखी थी उसके बाद अगला लगा लिजीए हमारा परस κार्ण क्या करता है फिर सूची से मुलनवाला आगया सूची से मुलनवाला जो परसंद होता है वह हमारा तीन चार परसनों को एक साथ लेकर आता है तो इसमें क्या कहता आप के आप आप दिखा के बताती हूं कि हम उचारण को कैसे पैसान सकते हैं और कैसे आप उसको देख सकते हैं लेकिन फिलहाल तो आप यह बात कर लिजिए कैन इस्टे से सुरूओकर बार की तरफ निकलते जाएए और सारी जीचे एक स्टेफ बार की तरफ आती जाएगी समझने बहुत ही आसान है कैसे लेके मैं तक उनको तो बड़ा आसानी सी समझ सकते हैं दिक्त आती है अंतेस्त उसम और सवरों की तो वो एक दूसरे के साथ जोड़ दीजिए जैसे कि कोई किसी के साथ कोई किसी के एक जल्दी ऐसी वीडियो में डाल लूंगी शिक राती श हो कि कैसे उसको पैसान सकते हैं एक ट्रीक के साथ देखिए जैश है और घह यहां पर तीन तो शै आपको निर्विवाद सत्ते है कि शै तो उसम होता है उसके बाद बाद में आते कंट तालवे और दंते अब यह कहां से आपका काखा गय कवरग कंट से होता है तो क्या कोई है इसमें गय का गय है ना कवरग सारा है तो डी जो है हमारा हो क्या आजाएगा दी हमारा आएगा कंट से है ठीक है उसके बाद कैख गय के अगला बाद वरन कौन सा है चैछे जै वो हमारा आजता है तालवे से चैछे जै जै है तो जै आगया हमारा तालवे से ठीक है फिर कि तरफ आएगे ये दी हम बात करें तो जनते जात्य है थमारे तो यहां पर एगा हृथ कि प्रसेनल नंबर हमारा यार और इसका कूछ यह Candice देख ले मुझा, was arguments, if the इसका परसन हमारा रहेगा 13 परसन का उत्तर दी ठीक है उसके बार लिए आगे बढ़िए 14 परसन की तरफ देख लेते हैं 14 परसन हमारा क्या करता है निमली की थूचियों को से मुलित कर सही विकल्प का चैन कीजिए फिर 4 परसन आगे हमारे मैंने पिछली बार भी पिछली वीडियो में भी आप कोई बता था पिछला जो हमारा प्रमोडल टेस्ट पर प्रेक था उसमें भी आई थी वाद किस किस ने कौन कौन से वाद दिये है परसन नमबर चोधा चोध में कि ये दिबात करें तो पहला वाद जो है विशिष्टा दवैतवाद दवैतवाद रामा संपरदाए सुदा दवैतवाद आप देखिए रामा संपरदाए तो निर्विवाद रूप से बहुत सारे बच्चे हमारे जानते होगे C4 के साथ जाएगा ठीक है और ऐसे में हम पहले तो ये देख लें कि ओप्सन में है कौन जब पहले ये ओप्सन हमें मिल जाता कि C4 के साथ जाएगा तो हमारे 14 में परसन का उत्तरशिद्धा इसी रहेगा और इसमें से आपके ओप्सन देख लीजिए कौन कौन से हैं पहले का जो है हमारा क्या है दूसरा और A का 2, B का 3, C का 4 और चौथ्था हमारा है D का 1 A का, A का हमारा विशिष्टा दूसरा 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 कि और यह अमारा रामावतार है वह रामनद के साथ चलाएगा तो इसका परसन चोध्य में का उत्तर क्या रहेगा दो अधिके पड़नुवापरसन पटमावच परसन किहां के तानिमीली को से मुलिट किजिए तथा सही विकल्प का चैन की थे फिर हमारे चार परसन आगे और ह प्रस्थन है दर्क्ण किसकी रचना है अगर आपने तना यादो तो कुत बन की अगर इसको मिल ते हैं हम तो ऐसे जो पहली उत्वागान ऐगर द्धाची और मदुमाल्थी अभ यहां पर आपको अगर यह दो अप्षन एक और वह भी के साथ जा रहा ह् और A B के साथ जा रहा है और B जो है वो C के साथ जा रहा है अब यहाँ पर दोनों A और B में दे दिये नमबरिंग नहीं दे रखी तो इसको एक दो करहने इदर भी दे रखी ठीक है पहला जो है A A के साथ कौन सा गया है हमारा देखिए चंदायन कुतबबन A B के साथ यहाँ पर गया तो इसका शिद्धा सा रहेगा कि इसका ओप्शन दिया जाएगा क्योंकि और किसी में दब भी है नहीं जो ऐसे हो जाते हैं तो हमाई ज्यादा टाइम लगाने की आप सिकता नहीं होती और अम उसको जल्दी से पैचान लेते हैं कि किसके साथ जाएगा उसके बाद 16 परसंद देख लीजिए भीक सदी के लेख इन में से कौन है बीजमी सदी की बात करएगा नि की बीजमी सदी से अभीप्राय 1901 से लेके बीजमी सदी शुरू हो जाती है हमारी तो इसके बीश्मी सदी के लेखक की निमें से कौन से हैं हमें अगे डाक्टर नगेंदर नंदुलार बाज पर डाक्टर नामवार सिम्ग हर् you कि जिन बीरों की जननमा इनकी बात करेंगे तो हम नंदुलार भाजपेई जो ह्ना 20 मी सदी के लेखक की Willis के गंारो यहारर ऐसाद है इसमें वैसे तो सारे अ लेकिन इन इन्स प्रशकी सदी इन्हों ने लिए रचना praying की विर्शना हैं इन्सलिसे इंदि कॉमा करना था किसी कांड से रह गया यह नंदुलारी बाजपे की है सी उत्तर रहेगा सोड़ में का इसका रहेगा सी सही विकल्प का चैन कीजिए यह कि कहीं बच्चे भावात्मक रहस्यात्मक के दर्सन होते हैं तो सच्चे भावात्मक और रहस्यात्मक के दर्सन होते हैं तो सूफी कवियों में कबीर में साधनात्मक रहसेवाद है भावात्मक नहीं है पहला मतलब कवी भावात्मक नहीं है साधनात्मक है कबीर की बात है यहां पे तर्क क्या है इसका कबीर के हठियोग पर नात्पंतियों का परभाव है उनके हठियोग साधना से समंदित पदों में साधनात्मक रह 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 साध जबी आगे बढ़ते हैं परसंदेखते हैं नहीं कवीता-पत्रिका मृत इंपॉर्टेंट परसंदे हैं नहीं कवीता-पत्रिका के संपादक सा तो इसके साथ आता है जदीश गुपति इनके संपादक का नाम है जदीश गुपति राकेश मोहन अग्ये धरमवीर भारती सारे किसी उससे जुड़े हुए रहे हैं अग्ये का इदिनाम आता है तो तार्शप्तों के वह की बात करते हैं मोहन राकेश का आदे हदूरे काफी रहा था दरंबीर भारती के भी काफी सारे नाटक और इनके उपन्यास जो है सुरज का सातों गोड़ा कही बार पुछ लिया जता है इनका भी तो इनकी दिशनाएं भी काफी रही है लेकिन नहीं पत्रीका का संपादन जो है उजद्दी शुप्त ने किया था उसके बाद उन 1903 में संभाला था पत्रीका 1902 में शुरू होगी थी और मौवीर प्रसाद द्विवेदी रेलवे में नोकरी करते थे और वहां जो है नोकरी छोड़ के आके नहीं पत्रीका का संपादन भार संभाला था और 1920 तक इसका संपादन किया और हिंदी साहित्य को समरीद बनाने मे इस पत्रिगा का बहुत बड़ा योगदान रहा उसके बाद अगला देखे बीशवा परसन क्या करता है इन में से कौन सा उपनियाज हजारी परशाद दिविवेदी का नहीं है यानि कि तीन तो हजारी परशाद दिविवेदी के है और एक नहीं है इंपोर्टेंट परसन है अपने अपनवा नामदास का पोथा अब आपने कई बारस नीजिनवी बात होती है यह 3 विपनियास हमारा इसका ऊतर अपने अपने अजण भी नहीं है तो यह हमारा रहेगा ए उप्शेन इसका ए उसके बाद 20 खेकीशमा रस्मीमांसा किसकी रचना है। बहुत इंपोर्टन्ट है, रस्मीमांसा किसकी रचना है। आचार्ये रामचंदर कनी रया collegate ने रस्मीमांसा लिखा है। हमारे में किस्लेवस में भी इसका जिक्षन रहेगा तो李 अप्सन रहेगा। और जो है उनके बारे में किताब में भी बैठे हैं तो इसलिए वो और भी ज्यादा इंपोर्टेंट हो जाते हैं आतम जई की रचना इन में से किसने की थी और काफी चर्चित रही है उनकी रचना तो कुमर नारायन इसमें नाम आएगा भी ओप्षन है कुमर नारायन आगे बढ़िए तेईसमा परसंद अंधा यूग किस विधा की पुष्टक है यानि कि इसको अंधा यूग को कहते क्या है अंधा यूग अगर हमें किसले बसका आपको ध्यान हो तो उसमें अंधा यूग थी हमारी अप भी है साइद तो यह है क्या गीती नाटे नाटक कवीता उपनास तो अगर हम बात करें तो अनधा यूग गीती नाटे है नाटक है एक जो नपडा चीन परंपरा को नए रूप में दिखाया गया है किस परकार है बी option रहेगा गीती नाट्टे आए Goodbye है इसका option उसके ब परशन का उत्तर हम देखें तो इसके लिए हमसे में पहले देखना पुड़ेगा इनका पहला नाटक कौन सा प्रकासित हुआ था आदे दूरे तो इनका बाद का नाटक है तो इसलिए उप्षन तो अपने हाफ चला जाएगा उसके बाद अगला आता है हमारा लहरों के राज हंस यह भी बाद का है आसाड का एक दिन हाई यह पहले का है तो सी और डी की जो है टक्कर हुजाती है दोनों आसाड का एक दिन तो इनका सबसे इन सारे नाटकों में सबसे पहले का है उसके बाद देखते हैं उसके बाद कौन सा हुआ था आसाड का एक दिन के बाद लहरों कि राज हनसा जाएगा और फिर इसका उप्षन रहेगा डी जो आधे दूरे इनका जो अनाटक था हो तो 1979 में प्रकासित हुआ था आधे दूरे तो काफी बाद का है इनका उसके बाद पत्चिसमा देख लीजिए हमारा परशन क्या कहता है पत्चिसमें परशन में देख लेते हैं इन में से सही करम में कौन सा है यानि कि पहले कौन सा निकला और दूसरा कौन सा निकला पत्रिकाओं के या पत्रों के नाम है तो यह तो निर्विवाद रूप से सत्ते है कि उदंत मारतंड हिंदी का पहला पत्र था जो 1927 में निकला और किनी कार्णों से दिसंबर 1828 इसमें बंद कर दिया कर रहा है कलकता से निकला था सापता ही कि पत्तर था उदंत मारतंड तो यहां पर अगर इनुस सब को देखें तो दी में उदंत मारतंड सब से पहले दे रखा है जब इस पर कारका आता है तो हमारा वो परसन और भी आस हरनी है और फिर हन्स पत्री का की दिबात करें इंवो तो और में निकली थी उन्डे devastating में निकली तो इस परकार यह इसका उत्तर हमारा रहेगा ठीक है उसके बाद आगे बढ़ीए-26न रचनाकाल के फिर आरोय करमों में चार रचनाए हैं हमारी यहां दोस्तु आपको एक सुभीधा हो जाती है, आप आरोई करम में भी रिखोगे, और आप किसी एक लेखक की सारी रिचनाओं को याद करने का एक यहां पर यह भी देख सकते हों कि इसके नाटक है, एक लेखके और लेखका नाम है मारा जैसंकर परशाद आपको पता है यह दिया इसी कि नाटक लिखे हैं उन्हें खुब लेकिन उनके नाटकों की एक डंबना थी की बड़े लंबे पात्र भौत होते थे उनके नाटकों में, तो उनका सबसे अंतिम और पातर चरीतर चितरन की दृष्टी से अरंगमंच की दृष्टी से अगर किसी नाटक किये दिबात करें हम, आपके अम्मे के सलेबस में बिधाएं तो धुरोषवामिनी नाटक है, तो आप यूमान के चलिए कि उनका सबसे जो में भी प्रोड ता थी लेकिन सबसे ज़्यादा मंच की द्रश्टी जफल नातक अगर कोई है तो वो धुरोश्वामिनी है तो इस परकार 27 में का उत्तर हमारा रह जाएगा इसमें दी अजाद सत्रू की रचना जो थी वो इन्होंने 1922 में की थी और सकंद गुप्त की 1928 में और संदरगुप्त की 1931 में और धुरोश्वामिनी की रचना 1933 में हुई थी तो इस परकार इनके सारे नातक अजाद सत्रू जो है इनका 1922 में लिखा गया है उसके बाद अगला देखेए फिर वो स्थापना और तरक और विया आ गया ये वड़े मुश्किल सवाल होते हैं को बड़ा ध्यान से पढ़ना होता है तबी बात बंती है परसन नंबर हमारा 27 और 27 में का नहीं है तो निच्चे दूसरे का पहले तरक और स्थापना पढ़ लेते हैं प्रगति शील कवी गांधी के नहीं माक्स के समर्थक थे वे अहिसा में नहीं हिसा में विश्वास करते थे पर गतिवादी कावे में हिसा को नकारा गया है तथा समाज को हिसा के लिए प्रेरित किया गया है अब मुझे इसमें ए तो सही लग रहा है लेकिन दूसरा सही नहीं लग रहा हिसा के लिए प्रेरित तो नहीं करते वो अपने अधिकारों के प्रतिलड़ना शिखाते है लेकिन हिंसा के लिए प्रेज्ष नहीं करते 27 worker उपसन यहां देखते हैं हम कौन सा है A सही है और R आन्शिक के लातन ही ही है वह उक्साते तो है लेकिन हिंसा के लिए नहीं उक्साते तो इसलिए हमारा मेरे हिसाब से तो यहां आर बिल्कुल गलत तो नहीं है आन्शिक सही है तो सी उत्तर रहेगा इसका उत्तर हमारा 27 में का रहेगा सी उसके बाद 28 मां परसंद देख लेते हैं 28 मां परसंद क्या करता है मैथिलिशन गुप्त की निमन रचनाओं को रचना काल के आरोई करम में लिखिए यहां आपके लिए डबल वही है चार गुना फायदा है एक तुछ चार रचनाएं हैं आप मैथिलिशन गुप्त की अच्छे से याद कर पाओगे दूसरी याद कर पाओगे कि सबसे नहीं सक्षन की जिस साल स्थापना हुई थी उसी साल प्रकासित हुई थी यानि कि 1936 में आप इसतना एक चीज को दूसरी चीज से जोड़के याद करोगे तो ज्यादा याद रहेगी तो यहां पर भारत भारती इनकी सबसे पहली रचना थी भारत भारती 1912 में हुई थी शायद इसमें का डी ओप्षन रहेगा अगे चलिए 29 में परसन को देख लेते हैं क्या है 29 में परसन उत्तर में इसका उत्तर क्या है और परसन क्या है राम को रूप निहारत जान की कंगन को नग की पर चोही याते सबैस उदी भूले गई कर टेक रही पर तारत नहीं में कौन सा र पांतरन करके देखो तो अपने कंगनों के नगों में राम की परचाई देखकर उनके रूप संद्रिय को निहार रही है जब रती भाव आ जाता है हमारे कहीं भी तो यह रस की बात हो रही है तो हमें मूल भाव को याद करना अगर मूल भाव में पता है जो हमारे मूल उनको अगर आप याद रखते हो तो रस आपके लिए बड़ा आसान हो जाएगा और जब यहां रती का भावारा है तो निर्विवाद रूप से कौन सा रसाएगा हमारा श्रंगा रसाएगा डी ओप्सन रहेगा गोस्वामी जी की भक्ति-पद्दति की सबसे बड़ी विशे देशता है उसकी सरवांग पूरणता यह कथन किसका है यानि कि किस आलोचक ने है कथन कहा है गोस्वामी तुलशिदास जी के बारे में तीस्वा परसन हमारा नंदुलाराई बाजबई आचारी रामचंदर सुकल जी इस परकार के तरक देने में फेमस रहे हैं तो यह डी साधानिकर्ण की परकिरिया में मधूमती भूमिका की चर्चा किसने की थी साधानिकर्ण अगर आपको भारतिय कावे सिधानत की बात है तो साधानिकर्ण भी याद होगा उसमें मधूमती भूमिका की चर्चा किसने की थी इक तिसमा परसन हमारा शाम सुंदर दास राम का उपन्यास कौनसा है अगर आप बात करते हैं विशम सहहनी की तो राग새 दर बारी अर राग दर तो यह धान देना आप यह चारों रजना अलग अलग यानि कि इसका उत्तर हमारा रहेगा तमस चार परसन होगे इसमें अगर आपने धान दिया हो तो 33 परसन देख लेते हैं नमेंशे किस काव्य गरंथ में कामा धाय की चर्चा हुई है कामा धाय अंदा युग कामाएनी आत पुरान रूप से कामा धाय नहीं है अगर कामा धाय की बात करते हैं तो पुर उर्वा और उर्वशी जो है पहला क्या कहता है पछपन ख़ंबे लाल, दिवाले, चाक और आपirmस देख लेटें है इसका उत्तर अगर यह दी हम बात करें तो कि इसके ओप्षन अच्छ जी आगे हैं कि चलो अब यहां पर महा भोज मनु बंडारी की रिचना है कि और पच्पन खंबे लाल दिवार कि चाक कि महा भोज महा जाग यह मनु रश्याम जोशी यानि कि ओप्षन देख ले और यह देगा पी इसका उप्षन है हमारा उत्तर इसका बी एक मनु देख लेजिए बी ओप्षन रहेगा इसका 34 का यानि कि यह बड़ा मुबाइल पर पढ़ाना बड़ा मुश्किल काम है ए जो है उसका चार और बी का ए एक चार बी का ए कुरू कुरू स्वाह मनु और साम जोशी एक चार ठीक है बच्पन खंबे लाल दिवार उसा पिरियम वदा और महा भोजमनू बंडारी चाक मनु और साम जोशी है इस पर कार करके हमारी मिल जाएगी और इसका उप्षन हमारा 34 का रहेगा पी कि हमारा जाच वा परसं और इसका उत्तर है हमारा ही ठीक है 35 के रचियता कौन है रास पन्चा धयकिन लिखि पैंटिसमे परसंन की यह दिवात करे हम तो इसका व्ह बड़ा जीकर आया है पहले भी आया है नंद दास की रास पंचा ध्यार जिसका जीकर काफी वार होता यह कीजिए और सही वी कल्प का चैन कीजिए फिर से मुलन चार परसन फिर आगे ये परसन साइद हमारा पहले भी आ लिया नहीं भी आया है तो फिर से देख लेते हैं गोड़िये संपर्दाए चैतन्य महापर्भू चार का अगर इसको हम ऐसे करके देखें तो ये हमारा चैतन्य जो है अमधवाचारिये का है ऐसे आजाएगा हमारा इसका उप्षन तो एको यदी हम ले तो सी और बी को ले तो नहीं सोरी एको अगर हम विशिस्टाद वैदवाद रामा नुजाचारिये एक अब बी और दो का सी अब देखते हैं एका बी और दो का सी कौन सा है एक अबी भगतन को कहां सी करीशो काम यह पंक्ति किस कवी की है बहुत इंपोर्टेंट पंक्ति है भगतन को कहां सी करीशो काम से थिस्वा परसन हमारा और इसका उप्षन किसकी है यह है कुमबंदास की सी ओप्षन आएगा इसका भगति का लिन कवी हमारे जहांगिर्ज जसंदरी क करें तो केश्व की रचना है रिती कालिन कभी है हमारे उसके बाद अगला परसंद देख लीजिए इन में से कौन सा गरंथ लक्षन गरंथ नहीं है जो रिती काल में दिखे गए थे लक्षन गरंथों कि विन्य पत्री का कभी पिरिया राम तो यहां पर विन्य पत्री का वे एकन्व करन्थ है राम चंदरी का तो है पूरण रूप से यह थैस संद्रिक खायीव राम करनत नहीं है वह दोगरंथ से विकास की बात आती ती तो है Però थी और इनके इसके लेख का नाम जो है वो है गुसाई गोकुलनाथ यानिकी डी ओप्षन रहेगा इसका गुसाई गोकुलनाथ ने लिखी थी चौराशी वैसनों की वारता जिसको हिंदी साहित्ते की इतिहास की भूमिका में हम याद करते हैं कि उन्होंने भी जोना जाये शी गंग कवी रोडा जटमल इक तारिश का एक तारिश का उप्षन वारा जट गोरा वादल की कथा को इसने लिखी थी तो यह इस रचना के लेख का नाम है जटमल उसके बाद है वैंगार्थ को मुदी कि श्रिति कालिन कवी की रचना है वियारिश मां हमारा तो रस इसलीन की पदमाकर की मतिराम की वैंगार्थ गोमुदी परताफ सिंग यानि कि इसका ब्यारिश में का उप्षन डी रहेगा यह है हमारा इसका उप्षन परताफ सिंग उसके बाद शेक्सपियर के नाटक मर्चंट आफ वेनिस का हिंदियन वाद बहुत इंपोर्टन्ट है कई बार यह पूछ लिया जाता है मर्चंट आफ वेनिस किस नाम से किया गया या यूँ आ जाता है किस ने किया इस तरह करके तो 33 में का उप्षन रहेगा हमारा उसको दुरलब बंदू मर्चंट आफ वेनिस दुरलब बंदू के नाम से उन्होंने इस नाटक का हिंदी सूजान के रचियता का नाम बताईए यह भी बहुत इम्पोर्टेंट सूजान एक रचियता कोन है तो बालकर्षान भट ने लिखा था सूजान एक सूजान इसका उप्षन रहेगा हमारा बालकर्षान भट जी उप्षन और अद्टिम पंतालिस में परशन की तरह बढ़ते ह करता है मैं थोड़ी देर पहले आपको बता था कि साधान बात कोन करता है भटलो लटका है उत्पत्तिवाद और भटनायका साधानी करन आचारी विश्वनाथ ने धावनी संपरदाय को ही पोसित किया था उनको ही इनको मौधित किया था और अब यहां पर यदि हम बात करते हैं तो भटनाएक साधारनी करने आने की भटनाएक भी उप्सन रहेगा तो इस परकार यह हमारे विडियो आउमीद आपको पसंद आई ह होगी और देखते रहे जिन बचों ने लाइक नहीं किये और लाइक करें शेयर करें अपने आसपास औरों को भी पेज़े ताकि उनको इसका फाइदा हो सके और एक बात और कहना चाहूंगे आपको कि हमारी इबुक है जो स्टोर पर भी उपलब्द है और मेल दवारा भी आप मंगवा सकते हैं उसमें जो नवड़े अच्छे टोपिक को छाट के अच्छे प्रस्तुत किया गया है आपके लिए बड़ी उपयोगी होगी तो विडियो देखने के लिए धन्यवाद जैए